हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel education Tak में। तो फ्रेंड, बिहार बोर्ड के सभी बच्चे खुश हो जाएं। यहाँ पर बिहार बोर्ड मैट्रिक रिजल्ट 2020 को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। अभी अभी की बिहार बोर्ड मैट्रिक रिजल्ट 2020 को लेकर कल से कॉपी चेक शुरू होगा। यहाँ पर सभी बच्चे खुश हो जाएं। रिजल्ट के फाइनल डेट को भी घोषित कर दिया गया है बिहार बोर्ड की तरफ से। तो जो भी मैट्रिक के छात्र हैं और रिजल्ट का वेट कर रहे हैं उन सभी के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है। यहाँ पर रिजल्ट आपका बहुत ही जल्द आने वाला है। यहाँ पर कॉपी चेक जो कल की कल से शुरू हो जाएगा। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा कि रिजल्ट आपका कब फाइनल घोषित किया जाएगा, इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बगल के बेल घंटी जरूर से दबा लीजिएगा बिहार बोर्ड मैट्रिक रिजल्ट 2020 की पल पल अपडेट सबसे पहले देखने के लिए। फ्रेंड, यहाँ पर बिहार शिक्षा विभाग की तरफ से बहुत ही बड़ी फैसला लिया गया है। सभी दफ्तरों में 20 अप्रैल से शुरू होगा काम। तो चलिए पूरी खबर को देख लेते हैं और आपका रिजल्ट कब आएगा और कॉपी जांच कब से शुरू होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं, बिहार विद्यालय बिहार शिक्षा विभाग अपने सभी निदेशालयों और कार्यालयों में 20 अप्रैल से शुरू कर देगा काम। शुक्रवार को एक अधिकारी ने इस संबंध में हिंदुस्तान टाइम्स को बताया कि गृह मंत्रालय के संशोधित शेड्यूल की गाइडलाइंस के तहत 20 अप्रैल से ज़्यादातर दफ्तरों में काम शुरू हो जाएगा। निर्देशों के अनुसार वरिष्ठ कर्मचारियों को रोजाना दफ्तर पहुंचना होगा, जबकि जूनियर स्टाफ और संविदा वाले स्टाफ को तीन ग्रुपों में बांटा जाएगा, जिसमें से एक ही ग्रुप के कर्मचारियों को दफ्तर पहुंचने की आवश्यकता होगी। यहाँ पर और ही बताया गया है कि इस संबंध इस संबंध में राज्य के अतिरिक्त मुख्य सचिव की ओर से एक विभागीय आदेश जारी किया गया है। अतिरिक्त मुख्य सचिव आर के महाजन ने एसओपी और सुरक्षा मानकों को लेकर साफ निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस कोविड 19 महामारी को देखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग पर विशेष ध्यान दिया जाए और आधिकारिक आदेश के अनुसार जूनियर स्टाफ को तीन समूहों में बांटा जाएगा और एक दिन एक ही समूह के लोग दफ्तर आ सकेंगे। पहले समूह के कर्मचारी 20 से 23 अप्रैल तक, दूसरे समूह के कर्मचारी 24 से 28 अप्रैल तक और तीसरे समूह के 29 से 3 मई तक दफ्तर पहुंचेंगे। आपको बता दें कि दूसरे चरण का लॉकडाउन 3 मई को समाप्त हो रहा है और ऐसे में 20 अप्रैल से यदि शिक्षा विभाग के दफ्तर खुल जाते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है बिहार बोर्ड मैट्रिक के स्टूडेंटों के लिए जो इस बार रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर दिया गया है कि बिहार बोर्ड दसवीं के रिजल्ट पर भी तेज़ी से काम हो सकेगा, यानी कि फिर आपका 20 से अगर आपका सभी विभाग खुल जाते हैं, शिक्षा विभाग की तरफ से आदेश जारी किया गया है, तो आपका कॉपी यहाँ पर चेकिंग स्टार्ट हो जाएगा। जैसा कि दोस्त आप सभी को मालूम होगा कि कॉपी का मूल्यांकन आपको पच्चीस पचहत्तर परसेंट पूरा हो चुका है, बचा हुआ है बीस से पच्चीस परसेंट आपको कॉपी का मूल्यांकन बचा हुआ है, जो कि आपको कॉपी जांच स्टार्ट होगा तो दो से तीन दिनों में आपका यहाँ पर कॉपी जांच कर लिया जाएगा और बहुत ही जल्द आपको एक सप्ताह के अंदर में यहाँ पर आपको रिजल्ट को घोषित कर दिया जाएगा, मैट्रिक का रिजल्ट। तो दोस्तों अगर कल से आपका कॉपी जांच शुरू होता है तो आपको बहुत ही जल्द रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। अगर किसी भी कारणवश से सरकार की तरफ से फिर से आदेश आता है कि कॉपी जांच नहीं होगा तो आपको लेट हो सकता है। तो आप बने रहिएगा इस वीडियो इस चैनल के साथ। आपको जो भी अपडेट आएगा Bihar board matric result 2020 को लेकर आपको वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता दूंगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सभी दोस्तों के पास Share कीजिएगा, क्योंकि फिर Bihar board matric result 2020 को लेकर यहाँ पर बहुत ही बड़ी अपडेट है, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। दसवीं के रिजल्ट पर भी आपको यहाँ पर कॉपी जाँच शुरू हो जाएगा, तेज़ी से काम होगा रिजल्ट को लेकर। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा और दोस्तों इस चैनल पर पहली बार नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल के बेल घंटी जरूर से दबा लीजिएगा इसी प्रकार का Latest videos सबसे पहले देखने के लिए।